कल पंजाब के मुख्यमंत्री ने मुझपे आरोब लगाए कि दिल्ली में मैंने ये काले कानून पास कर दिया अब सवाल ये है कि जब कैप्टेन साथ को ये बात पता है तो फिर उन्होंने मुझपर ये जूथे आरोब क्यूं लगाए केंदर सरकार का पूरा प्लान था कि जब किसान दिल्ली आएंगे तो उन्हें इन नौ स्टेडियम में डाल देंगे हमने स्टेडियम को जेल बनाने की इजाजत में लिए तो वो लोग अब मुझसे बहुत नाराज है आज से डेड़ साल पहले दो हजार उन्निस में केंदर सरकार ने ये तीनों काले कानून बनाने के लिए कमिटी बनाई थी उस कमिटी में पता है कौन था उस कमिटी में कैप्टन साथ है इस सब के बीच जब कुछ लोग आए दिन किसानों को आतंकवादी बिलाते हैं गेश दो ही कहते हैं तो मैं आप सब को नमश्कार सत्स्रियकाल आज पूरा देश देख रहा है हमारे देश का किसान कड़ी ठंड में रात को आसमान के नीचे खुली सड़क पे सो रहा है ये सोचके सारी रात नींद नहीं आती है आज कोई भी देश वक्त ये देखके चैन के नींद नहीं सो सकता ये लड़ाई सिर्फ हमारे किसान भाईयों की नहीं है ये हम सब की लड़ाई है जरा सोचिए जो दो वक्त की रोटी हम खाते हैं वो हमारे किसान भाईयों की मेहनत की उगाई हुई होती है हम सब को इस लड़ाई में अपने किसान भाईयों का साथ देना है कल पंजाब के मुख्यमंत्री ने मुझे पर आरोप लगाए कि दिल्ली में मैंने ये काले कानून पास कर दिये इतने नाजुक मौके पे भी इस तरह की गिरी हुई राजनीती कैप्टन साब कैसे कर सकते हैं ये तो तीनो केंदर के कानून है जिस दिन राष्ट्रपती के इस इन तीनो कानूनों पे दस्खत हुए थे उसी दिन ये तीनो कानून पूरे देश में लागू हो गए अब ये किसी राज्य सरकार के उपर नहीं है कि वो इने लागू करेगी या नहीं करेगी अगर राज्य सरकारों पे होता तो देश भर से किसान केंदर सरकार से बात करने के लिए दिल्ली क्यूं आते वो अपने अपने राजे के मुख्यमंत्रियों से मांग करते ये कानून केंदर सरकार लाई है और कोई भी राजे सरकार इन कानूनों को ना तो रोक सकती है और ना पास कर सकती है अब सवाल ये है कि जब कैप्टेन साथ को ये बात पता है तो फिर उन्होंने मुझे पर ये जूटे आरोग क्यों लगाए इसका एक बहुत बड़ा कारण है जब से हमने दिल्ली के नौ स्टेडियम को जेल बनाने से रोका है तब से केंदर की भाजपा सरकार मुझे से बहुत साथा नाराज है केंदर सरकार का पूरा प्लान था कि जब किसान दिल्ली आएंगे तो उन्हें इन नौ स्टेडियम में डाल देंगे हमने स्टेडियम को जेल बनाने की इजाज़त नहीं दी तो वो लोग अब मुझसे बहुत नराज हैं मुझे पता है कि स्टेडियम को जेल बनाने के लिए मुझे पे कितना दबाव आया था किस किस का फोन नहीं आया लेकिन जिन्दगी में कुछ ऐसे मौक्या आते है जब आप अपने जमीर की सुनते हो नतीजे की परवानी करते है कैप्टन साब क्या इन्हीं लोगों का आप पे दबाव है जो आप मुझे जुट्या रोप लगा रहे हो मुझे गालियां दे रहे हो बीजेपी की बोली बोल रहे हो बीजेपी के साथ ये दोस्ती निभा रहे हो या कोई दबाव है क्यूंकि आपके परिवार पे एडी के केस चल रहे हैं आजकल और एडी के नोटिस भी आ रहे हैं आजकल कैप्टन साब के पास ये बिल रोकने के कई मौके आये पंजाब के लोग पूछ रहे हैं कि तब कैप्टेन साब ने इन बिलों को क्यों नी रोका आज से देड़ साल पहले 2019 में केंद्र सरकार ने ये कीनों काले कानून बनाने के लिए कमिटी बनाई थी उस कमिटी में पता है कौन था उस कमिटी में कैप्टेन साब थे कैप्टेन साब पंजाब के लोग आप से पूछ रहे हैं कि आपने उस कमिटी में इन काले कानूनों को क्यों नी रोका आपने कमिटी में एक बार भी इन काले कानूनों का विरोध क्यों नी किया आपने बाहर आके लोगों को क्यों नहीं बताया कि केंदर सरकार इतने खतरना कानून बनाने जा रही है कैप्टन साव आपके पास एक नी दो नी तीन नी इतने मौक्य आए जब आप इन बिलों को रोक सकते थे आज पंजाब का किसान आपसे पूछ रहा है कि आपने ये बिल क्यों नी रोके आज दिल्ली की सहरद पे पंजाब का किसान है और देश की सहरद पे उसी किसान का बेटा पंजाब का जवान है अभी कुछ दिन पहले पंजाब के एक किसान सरदार कुलवन सिंग जी दिल्ली की सहरद पे बैठे हुए थे और खबर आई कि उनका 22 साल का जवान बेटा सुखवीर से बॉर्डर पे देश के लिए शहीद हो गया इस सब के बीज जब कुछ लोग आए दिन किसानों को आतंकवादी बुलाते हैं देश द्रोही कहते हैं तो मैं सोचता हूं कि बॉर्डर पर उन जवानों पर क्या बीटती होगी जिनके किसान माबाप को आतंकवादी कहा जा रहा है आज हम सब को तैय करना होगा कि हम देश के किसानों के साथ हैं या उन्हें आतंकवादी कहने वालों के साथ हैं मेरी सभी देशवासियों से अपील है कि हर देश भक्त किसानों का साथ दे मेरी सभी आम आदमी पार्टी के लोगों से अपील है कोई राजनीती नहीं करनी सभी पार्टियों के लोगों के साथ मिलके भारतिय बनके किसानों के सेवा करनी है राजनीती करने को पूरी जिंदग मेरी केंद्र सरकार से अपील है कि किसानों को सभी मांगे किसानों की तुरंत मानी जाए और MSP की गारंटी को कानून में डाला जाए जै हिल्द